सो गाइस ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनका पहले स्कोर बहुत अच्छा होता है बट लास्ट के एक मंथ में और बोर्ड एग्जाम के टाइम कुछ गलतियां करने की वजह से डायरेक्ट उनका हाई परसेंट से डायरेक्ट लो परसेंट होता है। तो गाइस जो गलतियां बताने वाला हूं प्लीज इन बातों को बहुत ध्यान से सुनना और प्लीज उनको फॉलो करना। मैं सच बोल रहा हूँ यार, इतने साल हो गए मैं पढ़ाते हुए, ऑफलाइन बैच फिर ऑनलाइन बैच, प्लीज, और खुद के रिजल्ट को बहुत अच्छा करते हुए हम सभी चीजें आपके सामने पेश कर रहे हैं। और भाई सबसे बड़ी बात, engineering, diploma, BSc, tenth, twelfth, सब जगह सब जगह के बच्चे फॉलो कर रहे हैं, इसलिए भाई जो बोलूंगा प्लीज उसको फॉलो करना। दूसरी बात, मेरा एक वीडियो ऐसा बनाने का प्लान है जो मेरा हर साल का सबसे फेमस वीडियो है। अभी आप टेंथ में हो, हो सकता है आप में से बहुत सारे बच्चों को नहीं पता हो, Pradeep sir as a student अगर इस समय होता तो मैं क्या करता, इस समय किस सब्जेक्ट को किस तरह से मैनेज करता, वो वीडियो अगर चाहिए तो प्लीज कमेंट जरूर करना। कमेंट की एकदम बरसात कर दो, लाइक के बरसात कर दो कि हाँ सर चाहिए तो चाहिए। ओके, तो फाइव मिस्टेक कौन सा है? सबसे पहला मिस्टेक की अगर मैं बात करूं तो प्रीलियम एग्जाम ही सबसे बड़ा मिस्टेक है। कैसे? अगर बहुत बार ऐसा होता है कि प्रीलियम एग्जाम में, जैसे एग्जांपल साइंस में दस चैप्टर है, ओके, साइंस वन में टेन चैप्टर है, टेन में से मैं सिक्स चैप्टर करके गया और मैंने फोर चैप्टर उड़ा दिया, और सिक्स चैप्टर में से भी मैंने थ्री, मतलब मेरे मुझे बहुत अच्छी तरीके से बस थ्री चैप्टर आते थे और सेवन चैप्टर नहीं आते थे। और मैंने बाकी जो मतलब टोटल जो थ्री चैप्टर और थे, मैं, मैंने टोटल टेन में से सिक्स चैप्टर किए थे, जिसमें से तीन चैप्टर मुझे बहुत अच्छे से आते थे और तीन चैप्टर बस मैंने ऐसे ऐसे ही कर लिया था। जब मैं एग्जाम में गया और एग्जाम में जाने का मेरा लक इतना अच्छा था कि वो छह चैप्टर करने की वजह से मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लिया और मेरा मेरा मार्क्स बहुत अच्छा आ गया। और फाइनली मुझे बहुत कॉन्फिडेंट मेरा बूस्ट हो गया कि मैंने प्रीलियम इतना अच्छा स्कोर किया, इतना अच्छा स्कोर किया है। और यही जो आपका कॉन्फिडेंट बूस्ट हुआ है ना, यही सबसे बड़ा धोखा आपको देगा। देखो गाइस, प्रीलियम एग्जाम जब बीच में रहता है, बहुत सारे स्कूल दो दो टाइम दो दो बार प्रीलियम एग्जाम लेते हैं, बच्चे उस प्रीलियम एग्जाम को देख के बहुत फास्ट तैयारी करते हैं और फास्ट तैयारी करने के चक्कर में वो फटाफट फटाफट चैप्टर को सभी को दिमाग पर से गुजारना चाहते हैं, जिसके कारण क्या होता है बहुत सारे चैप्टर वो स्किप कर देते हैं। बाय लक वो जो पढ़ के जाते हैं क्वेश्चन एग्जाम में वही आ जाता है और जितने चैप्टर पढ़ के जाते हैं उतने से ही आ जाता है, जिसके कारण क्या होता है उनके मार्क्स बहुत ज्यादा आ जाते हैं और इसके कारण उनका कॉन्फिडेंस नेक्स्ट लेवल का चला जाता है। भाई एक चीज जरूर बोलूंगा, अगर प्रीलियम एग्जाम में आपके मार्क्स कम है या प्रीलियम एग्जाम में मार्क्स ज्यादा है, बिल्कुल अपने आप को ऐसा कंसीडर मत करो कि बोर्ड एग्जाम में यही होगा। समझो, कम है तो भी मत सोचो कि प्रीलियम एग्जाम में कमी मतलब फाइनल एग्जाम में कमी होगा, और ज्यादा है तो भी मत सोचो कि आपका फाइनल बोर्ड एग्जाम में ज्यादा ही होगा और आप फर्स्ट रैंक पर होगा। बिल्कुल नहीं, आपको बिल्कुल बोर्ड एग्जाम की पूरी तरह से तैयारी करनी है। आपको प्रीलियम एग्जाम पे फोकस ही नहीं करना, बिल्कुल ध्यान ही नहीं रहा। प्रीलियम एग्जाम पे अगर फोकस कर सकते हो तो पूरी तरह से करो। बोर्ड्स बोर्ड एग्जाम समझ के अगर आप प्रीलिम एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो बिल्कुल सही है, बट अगर बस एग्जाम के लिए कर रहे हो तो भाई बिल्कुल गलत है। इससे अच्छा है कि जो आप जितना चैप्टर पढ़ रहे थे, चार चैप्टर पढ़ रहे थे, पांच चैप्टर पढ़ रहे थे, तो खुद को एनालाइज करो कि यार प्रीलिम एग्जाम जब मैंने दिया था ना, बस पांच ही चैप्टर देख करके दिया था, तो मुझे बस पांच ही चैप्टर आता, मुझे पांच चैप्टर नहीं आता, या मैंने तीन ही चैप्टर करके दिया था तो मुझे सेवन चैप्टर आता ही नहीं। वो खुद को एनालाइज करो और बाकी के बाकी चैप्टर को रखो, गलत जगह पे अपने आप को मत रखो। मैंने बार बार समझाया कि अपनी गलतियों का एहसास खुद को जरूर होना चाहिए, भले आप दुनिया में घूम घूम के ना बताओ, बट खुद को एहसास होना चाहिए। और मैं तो बोल रहा हूँ बताने की डेयरिंग भी होनी चाहिए। चलो कमेंट करके मुझे बताओ कि प्रीलियम में सच बोलो कि आप कितना पढ़ के गए थे। प्लीज देखना चाहता हूँ कितने बच्चे फुल कॉन्फिडेंट है और उनके अंदर वो गट्स है, बोलने का गट्स है। सबसे पहले तो बोलने का गट्स होना चाहिए। तो प्रीलियम एग्जाम। दूसरी बात गाइस, क्वेश्चंस। अब एक, एक बहुत बड़ा गड़बड़ ये होगा, या तो आपने ये फील किया भी होगा, और मैं नहीं चाहता कि बोर्ड एग्जाम के हॉल से निकलने के बाद ये फीलिंग आपको आए। जब आप एग्जाम हॉल से निकलोगे, बहुत बार ऐसा होता है कि जब बच्चे आजू बाजू में क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, मैंने तो आज तक डिस्कस नहीं किया, एग्जाम होता है मैं फुर्र से घर पे निकलता हूँ, क्योंकि जो एग्जाम जैसा चला गया चला गया, आप दूसरे पेपर पे ध्यान देना, ये नहीं कि फिर से ये क्वेश्चन देखेंगे, ये तेरा कैसे क्या लिखा है ये लिखा, जिसका अपना टेंशन और बढ़ता है। बट फिर भी आप बाहर निकले, आपने क्वेश्चन आजू बाजू में डिस्कस किया, आपको पता चला अरे इसका आंसर यही था कि ये तो मेरे को आता था। मतलब कहने का मतलब वहां आपको क्वेश्चन ही नहीं समझा था कि जो आंसर आपको आता था उसका क्वेश्चन यही है, समझ पा रहे? इसीलिए मैंने बार बार बोला कि जो आप लर्न कर रहे हो, वो जो लर्न कर रहे हो आप ये देखो कि बोर्ड में जो आप आंसर लर्न कर रहे हो उसका क्वेश्चन किस तरह के, कितने टाइप के, उस एक ही क्वेश्चन, एक ही आंसर के ना दस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जो आप एक आंसर लर्न करते हैं ना उसके दस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो सर कहाँ से क्वेश्चन कहाँ से देखे? तो मैंने बार बार बोला यार नवनीत का 21 सबसे बेस्ट है, या तो नवनीत का डाइजेस्ट अगर आपके पास है तो सबसे बेस्ट है, जिससे आप जो आंसर लर्न कर रहे हो उसमें कितने टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं वो आपको दिखेगा। आप आंसर कहीं से भी लर्न करो बट एटलीस्ट क्वेश्चंस तो देख लो। मैं क्वेश्चंस देखने के लिए बोल रहा हूँ कि कैसे टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हाँ, अगर आप आइडेंटिफाई कर पाते हो तो चलो अच्छी बात है, पर बहुत सारे बच्चों का ये प्रॉब्लम है। जिन बच्चों का प्रॉब्लम है प्लीज कॉमेंट करके बताना। इसके बाद गाइस बोर्ड रूल। आप बहुत सारे जगह पे बहुत ज्ञान ले रहे हो, इधर उधर बहुत सुन रहे हो, इधर देख रहे हो, उधर देख रहे हो, बट गाइस एक ही चीज बोलूंगा कि खुद से यहां सब सोचना स्टार्ट करो कि अगर आपको अभी नहीं पता चलेगा, कुछ महीनों के बाद जब पेपर दे दोगे, पेपर देने का जब रिजल्ट आएगा तो आपको लगेगा यार मैंने तो इतना अच्छा पेपर लिखा था, मेरे, मेरे को मार्क्स इतना कम क्यों मिला। रीजन यहाँ है कि बोर्ड रूल के अकॉर्डिंग जिस तरह से लिखना था, जितना लिखना था, पेपर को जिस तरह से रखना था, वो चीजें आपने फॉलो नहीं की थी, इसलिए आपके मार्क्स बहुत कम आए। तो भाई आपको हर चीज का बोर्ड का रूल पता रहना चाहिए कि लैंग्वेजेस में कितना रहता है, हिंदी मराठी इंग्लिश में कैसा रहता है, साइंस में कैसा रहता है, कहाँ डायग्राम्स, डायग्राम्स के रूल, सभी कुछ आपको पता रहना चाहिए।
और गाइज ये ना आपको इसी चैनल पे मिलेगा। और बोर्ड रूल की हम सीरीज लाएंगे, आप देखोगे अगर सर्च करोगे बोर्ड रूल 2023 तो हम बच्चों को एग्जाम के एक दिन पहले भी बताते थे कि कैसे कैसे क्या क्या करना है। तो भाई 2024 वाले बोर्ड एग्जाम वाले बच्चों को भी बताएंगे। इसीलिए आपको एक परफेक्ट प्लेटफॉर्म पे आना बहुत जरूरी होता है। परफेक्ट प्लेटफॉर्म, यहाँ आपके राहुल सर जिनकी टेंथ के रिजल्ट की बात करूँ तो छह के छह सब्जेक्ट, तो भाई ऐसे ऐसे टीचर्स यहाँ मिले हैं जो आपको नेक्स्ट लेवल तक पहुंचा सकते हैं। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख दो, नहीं तो आगे तो आओगे ही, तब तक लेट हो चुका रहेगा। इसके बाद गाइस पीवाईक्यू, देखो पीवाईक्यू ये समझ के BILKULमत करो, पीवाईक्यू ये बिल्कुल समझ के मत करो कि पीवाईक्यू जो कर रहा हूं तो मैं बहुत अच्छा कर रहा हूं। पीवाईक्यू आप क्यों कर रहे हो पता? अपने स्पीड को चेक करने के लिए, ओके, अपने मतलब पी जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस, क्वेश्चंस आप पढ़ रहे हो, बट क्वेश्चंस क्यों पढ़ रहे हो, तो अपने में ओवर कॉन्फिडेंट मत हो जाए यार मेरी पढ़ाई पूरी होगी, मेरी पढ़ाई पूरी होगी। आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को इसीलिए देख रहे हो तो आपको ये समझ में आएगा क्वेश्चंस कैसे टाइप के आते हैं, क्वेश्चंस कैसे टाइप के आते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये पीवाईक्यू से आपको पता चलेगा। अब ये बहुत सारे बच्चों के दिमाग में रहेगा कि मान लो पीवाईक्यू मैंने कर लिया तो सेम टू सेम नंबर वही दिखाई देगा। मैथ में अगर मान लो क्रैमर्स रूल है, ओके, या डिटर्मिनेंट्स है, उसमें थ्री टू वन थ्री है, बाद में वो चारों नंबर चेंज हो गया, चारों नंबर चेंज हो गया तो क्या मतलब आप खत्म नहीं कर पाओगे? कर पाओगे। तो पीवाईक्यू ये करके करो कि भाई ऐसा अगर नंबर भी चेंज हुआ तो भी मैं कर लूंगा, समझ में आ रहा है? तो ये मत कि यही सेम टू सेम नंबर आएगा, ये बचपने वाला काम, ये चीजें छोड़ दो यार। मैथ में अगर आपको कोई ये भी बता पा रहा है ना कि ये टाइप के क्वेश्चन कर लो एग्जाम में दिखाई देगा, तो बहुत बड़ी बात होती है। नंबर तो भाई थ्री के जगह टू होगा तो क्या आप थ्री माइनस टू नहीं कर पाओगे या फाइव माइनस टू नहीं कर पाओगे? बिल्कुल कर पाओगे। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये दिमाग में लेके नहीं चलना, समझ में आ रहा है? इसके बाद अगली चीज, डेली दो पेपर, दो पेपर आपको क्या करना है, एटलीस्ट दो नहीं हो पा रहा तो एक पेपर। और लैंग्वेजेस का तो मैं बोल रहा हूँ, लैंग्वेजेस का अगर आप पेपर सॉल्व नहीं कर रहे हो, क्योंकि लैंग्वेजेस का तो पेपर ही सॉल्व करो, लैंग्वेजेस के जितने पेपर सॉल्व कर पाओगे, कम से कम एक डेली लैंग्वेजेस का पेपर तो सॉल्व करना, एक दिन हिंदी, एक दिन मराठी, एक दिन इंग्लिश करना ही। अगर करोगे तो आपको बहुत ज्यादा हेल्प होगा, और नहीं कर रहे हो तो आपको समझ में आएगा आगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।